तो कबड्डी ने दिल तोड़ा, लेकिन शूटिंग से भारत ने अब तक दो गोल्ड सहित आठ मेडल जीते हैं। इस वक्त इन सब पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शूटिंग एक्सपर्ट शिमोन शरीफ। शूटिंग आपका शिमोन आपका स्वागत है। कल आपने कहा था कि जो छोटे शहरों के जो हैं, जो खासकर फॉर्मर ओलंपियंस है, जैसा कि अनवर सुल्तान ने कहा, उसकी वजह से बहुत कामयाबी मिल रही है। ये एक और उसका की मिसाल है।
बिल्कुल क्रेडिट जाता है, पर्सनल कोचेस को जाता है और प्राइवेट शूटिंग एकेडमीज को जाता है। ये देखिए आप सारे छोटे शहरों के जितने भी इस बार ओलंपिक के मेडल आए, सौरभ चौधरी की बात करें और हिसार से आप अभिषेक वर्मा की बात करें और आज शार्दुल विहान 15 साल के खिलाड़ी, इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस। जब राज्यवर्धन राठौर ने इसी इवेंट में 2004 में कामयाबी हासिल करी थी सिल्वर मेडल जीत के एथेंस में, तो 2004 में शार्दुल सिर्फ एक साल के थे <laughs> और आज देखिए उसी इवेंट में आज उन्होंने एक इतिहास रचा है और सबसे यंगेस्ट शूटर बने।
ओलंपिक्स में, अभी मैं उनसे बातचीत कर रहा था, उन्होंने कहा कि मैंने पूछा टेंथ का एग्जाम कब है या कैसा, बोला सर मैं तो अभी नाइन्थ में आया, नाइन्थ से टेंथ में गया हूँ। तो ये बहुत बड़ी बात है कि नाइन्थ टेंथ में पढ़ने वाले जैसे अनीस भानवाला है, इस तरह के कैसे कई सारे शूटर्स हैं, मनु भाकर हैं जो इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ती है, उनकी बहन अनीस की बहन है खुशी जो कि इंटरमीडिएट में पढ़ रही है। तो इस तरह के जो कई शूटर्स हैं, आप और भी बहुत सारे प्रोस्पेक्ट देखते हैं इस तरह का यंग टैलेंट,
बिल्कुल एक बहुत तगड़ी बेंच स्ट्रेंथ है शूटिंग की इस वक्त। बहुत सारे ऐसे स्कूल के बच्चे के, जैसा कि मैंने आपके कल के शो में भी बताया कि क्योंकि शूटिंग प्राइवेट अकेडमीज इतनी सारी खुल रही हैं पूरी इंडिया में और कई स्कूल में भी शूटिंग अकेडमीज खुल रही हैं, तो ये बहुत ही पॉपुलर स्पोर्ट बन चुका है और बहुत सारे स्कूल के बच्चे इसको खेल रहे हैं। और रिमार्केबल परफॉर्मेंस आज शार्दुल विहान ने दिखाई, स्पेशली अगर उनकी एज की बात करें, वो सिर्फ 15 साल के थे और डबल ट्रैप जैसे इवेंट में अगर आप देखें तो जो बाकी 5 फाइनलिस्ट थे वो सब उनसे कम से कम दुगने एज के थे। जो क्लोजेस्ट उनका राइवल था वो 27 साल का था।
और शायद इसलिए कॉन्फिडेंस भी है, वो खुद भी कह रहे थे कि टेंशन नहीं है, लेकिन डबल ट्रैप जैसा कि सब कोई जानते हैं कि ओलंपिक्स का इवेंट अब नहीं रहा, तो और इसी कॉन्फिडेंस की वजह से शायद वो कह रहे थे कि हम मैं ट्रैप में शिफ्ट कर जाऊंगा अगले महीने के बाद से, वर्ल्ड चैंपियनशिप के बाद से। आपको लगता है कि ये जो यंग बच्चे जो परफॉर्म कर रहे हैं, इनमें वाकई जो दम कहते हैं ओलंपिक्स में दिखाने का, क्योंकि वो एकदम अलग लीग है, ये सब है इनमें?
देखिए ओलंपिक्स तो है ही एक अलग लीग, लेकिन आप ये देख लीजिए, मान के चलिए कि एशियन गेम्स सिर्फ एक स्टेप कम होता है ओलंपिक्स से, और अगर ये यंग टीनेजर्स एशियन गेम्स में अपने से दुगने उम्र के लोगों को हरा के पदक जीत सकते हैं तो वो ओलंपिक्स में भी मेडल जीत सकते हैं।
और कुछ और नाम लेना चाहेंगे, क्योंकि हम लोग हर रोज एक नया नाम सुन रहे हैं हमारे
अभी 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 बहुत सारे इवेंट बाकी हैं। अनीश भनवाले के से काफ़ी उम्मीदें लगाई हुई हैं। Manu Bhaker air pistol event में अपना खेलेंगे, उनका उनका जो पेट इवेंट है, एंड uh, मेरे को पूरी उम्मीद है कम से कम 2 पदक और जीत सकते हैं।
उनका ओरिजिनल इवेंट बाकी, तो शूटिंग से दो पदक और जीत सकते हैं और फैंस चाहेंगे कि आपकी बात बिल्कुल सही हो जाए। हमसे जुड़ने का बेहद शुक्रिया।